नमस्कार दोस्तों, mppsc prelims की test series को कंटिन्यू रखते हुए अभी तक हमने 39 क्वेश्चन पेपर डिस्कस कर लिए हैं। आज हम क्वेश्चन पेपर नंबर 40 डिस्कस करने वाले हैं और आप सभी को पीडीएफ Telegram channel पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा, तो ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो पहला सवाल पूछा गया है, इनमें से कौन सा भारत का सर्च इंजन नहीं है? तो देखो, रेडिफ है, क्यू मानू है, एपिक सर्च भी है, बट 123 भारत इसका ऑप्शन करेक्ट नहीं होगा। ठीक है, तो ये जो है हमारा रॉन्ग स्टेटमेंट है और यही हमारा करेक्ट आंसर भी हो जाएगा, क्योंकि हमसे पूछा है कौन सा सर्च इंजन नहीं है। अब क्यों नहीं है? देखो 123 खोज जो है ना, ये भारत का सर्च इंजन है, ना कि 123 भारत। तो option B is the right answer. अगला है पिंग जो है वो क्या है? तो देखो पिंग जो है ना, ये इंटरनेट पर कंप्यूटर व अन्य उपकरणों की जांच करने का काम करता है। तो testing of a computer and other devices on the internet, तो ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3, इसमें बोला है निम्न सोशल नेटवर्किंग साइट्स को उनकी स्थापना वर्ष के अनुसार बढ़ते क्रम में कौन सा विकल्प जो है वो सत्य है बताना है। ठीक है, तो यहाँ पे जो है ना ऑप्शन बी वो हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो लिंक्डइन जो है वर्ष 2002 में बनाया गया था, Facebook 2004 में, यूट्यूब जो है वो 2008 के, एक मिनट, 2005 के आसपास बना था, और जो हमारा लास्ट ऑप्शन है Twitter, ये 2006 में बना था। तो ऑप्शन बी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 4, इसमें बोला है निम्न में से कौन सा एक स्वदेशी माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म है? तो देखो स्वदेशी माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म जो है वो हो जाएगा आपका कू ऐप। ये लगभग Twitter के जैसे ही काम करता है और ये इंडिया में इंडिजिनसली डेवलप किया गया है। ठीक है, तो इसके बारे में थोड़ी डिटेल देख लेते हैं। तो कू ऐप जो है 1 मार्च 2020 को बनाया गया था। इसके संस्थापक का नाम है अप्रमेया और मयंक। ठीक है, यह एक स्वदेशी माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म है। इसे देश का Twitter भी कहा जाता है। यह वन स्टॉक नेटवर्किंग साइट भी है। अगला सवाल है, इसमें बोला है हाल ही में होरिजन वर्क रूम्स ऐप किस सोशल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो फ्रेंड्स ये जो है Facebook के द्वारा लॉन्च किया गया है और Facebook की स्थापना वर्ष 2004 में की गई थी। मार्क जुकरबर्ग जो है इसके संस्थापक माने जाते हैं। <clears throat> अगला सवाल है, इंटरनेट पर किसी व्यक्ति के लिए लिखे हुए अपशब्द जो है ये क्या कहलाते हैं? तो इन्हें फ्लेम के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? फ्लेम के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो जैसे क्या होता है कि अगर कोई किसी ने आपको अपशब्द कह दिए तो उस समय क्या होता है, आप आग बबूला हो जाते हैं। तो आग से याद रखिएगा, फ्लेम को ही आग कहा जाता है। ठीक है, अगला सवाल है, इसमें बोला है जासूसी हेतु किस सॉफ्टवेयर का प्रयोग आमतौर पर किया जाता है? तो जो की लॉगर है ना, इसका इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, की लॉगर क्या होता है? तो ये एक प्रकार का जो है मेलिशियस सॉफ्टवेयर होता है, इसे स्पाईवेयर भी कहा जाता है। ठीक है, और ये क्या करता है कि एक प्रकार का स्पाई बन के जो है आपके कंप्यूटर पर निगरानी रखता है। जब आप कीबोर्ड पे अगर कीज़ वगैरह पे टच करते हैं तो उन कीज़ को ये नोटिस करता है और ये किसी और को इन्फॉर्मेशन सेंड कर देता है। ठीक है, अगला सवाल है, इसमें बोला है कि राष्ट्रीय साइबर अपराध रिपोर्टिंग पोर्टल की शुरुआत की गई थी, तो ये वर्ष 2019 में की गई थी। इसकी शुरुआत 30 अगस्त 2019 को। अगला सवाल देखते हैं, लिब्रा जो है ये क्या है? तो लिब्रा जो है फेसबुक की क्रिप्टो करेंसी मानी जाती है, तो डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं, इसमें बोला है डिजिटल इंडिया पहल के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो with reference to digital India initiative consider the following statement. तो पहल की शुरुआत जो है 1 जनवरी 2015 को की गई थी, ये स्टेटमेंट गलत है। इसका 11 स्तंभ है, ये स्टेटमेंट भी गलत है। और जो ध्येय वाक्य है पावर टू एम्पावर है, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। और हमसे क्या पूछा है यहाँ पे, फॉल्स स्टेटमेंट कौन-कौन से है ना, यहाँ पे थोड़ा सुधार कर लीजिएगा। यहाँ पे सत्य नहीं असत्य कथन पूछा है, तो देखो असत्य कथन है ए और बी दोनों के दोनों, ठीक है। क्यों? क्योंकि 1 जुलाई 2015 को इसकी स्थापना की गई थी और 11 स्तंभ नहीं है, इसके 9 स्तंभ है, है ना। पावर टू एम्पावर इसका ध्येय वाक्य है। राष्ट्रीय ई शासन योजना की शुरुआत जो है ये कब की गई है? तो वर्ष 2006 में जो है national e governance plan start किया गया था। कब किया गया था? वर्ष 2006 में। कब किया गया था? वर्ष 2006 में, 18 मई 2006 को, ठीक है। टैगलाइन क्या है? One step toward you, one step for you, ठीक है। तो ये इसका मेन फंक्शन है। अगला सवाल देखते हैं, यूडीपी जो है इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसे कहा जाता है यूज़र डेटाग्राम प्रोटोकॉल। क्या कहा जाता है? User datagram protocol. देखो कई सारे जो फुल फॉर्म्स है ना वो हम लोग पढ़े नहीं होते और वो एग्जाम में डायरेक्टली पूछ लिए जाते हैं, तो थोड़ा सा जो है ना इंटरनेट पे भी आप सर्च कर सकते हैं एक्रोनिम वगैरह किसी किसी के। तो यूज़र डेटाग्राम प्रोटोकॉल जो है वो यूडीपी का फुल फॉर्म होता है। अगला सवाल है, ई गवर्नेंस प्रोजेक्ट की राज्य सरकार के साथ जोड़ी बनाइए, ठीक है। तो देखते हैं कौन-कौन से सही है यहाँ पे। तो फ्रेंड्स जो ज्ञान दूत है ये मध्य प्रदेश का है, ठीक है। तो ये तो पहला वाला अगर हमारा आ, क्या हो जाएगा पहले वाले में ज्ञान दूत, ठीक है। उसके बाद जो है डार्क नेट जो है ये किससे रिलेटेड हो जाएगा? तो जम्मू एंड कश्मीर से रिलेटेड हो जाएगा। साथी ऐप जो है ये आपको किससे रिलेटेड देखने को मिल जाएगा? राजस्थान से। सेतु जो है ये महाराष्ट्र से। तो ऑप्शन बी जो है हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इसको भी डिटेल में हम देखते हैं। तो एक्सप्लेनेशन में ज्ञानदूत जो है ये मध्य प्रदेश का पोर्टल है। डार्क नेट जो है ये आपको जम्मू कश्मीर का देखने को मिल जाएगा, सारथी राजस्थान का, सेतु महाराष्ट्र का। अगला सवाल है, इसमें बोला है कि गर्व एक संबंधित है, तो गर्व जो है ये क्या है? तो ग्रामीण विद्युतीकरण से रिलेटेड है, ठीक है। तो ग्रामीण विद्युतीकरण से ये रिलेटेड है और इसका जो है ना यह ग्रामीण क्षेत्रों में विद्युतीकरण निगरानी पर बल देता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगला सवाल दिया है, वो among the following coin the term computer virus. तो देखो कंप्यूटर वायरस जो टर्म है ये किसने कॉइन किया था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेड कोहेन ने। किसने किया था? फ्रेड कोहेन ने अठारह उन्नीस सौ तिरासी में, ठीक है। फ्रेड कोहेन ने उन्नीस सौ तिरासी में। अगला है, प्रिया सॉफ्ट का संबंध जो है वो किससे है?
तो देखो प्रिया सॉफ्ट जो है इसका संबंध है पंचायती राज से। किससे? पंचायती राज से। तो पंचायती राज जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं हम। इसमें बोला है निम्न में से कौन सा पोर्टल श्रम मंत्रालय का बाल श्रम निरोधक पोर्टल है? तो देखो कौन सा पोर्टल जो है वो श्रम मंत्रालय का बाल निरोधक पोर्टल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा पेंसिल पोर्टल। क्या हो जाएगा? पेंसिल पोर्टल, ठीक है। तो इसकी स्थापना वर्ष 2017 में, जनवरी 2017 में की गई थी, है ना। और ये जो है एक चाइल्ड लेबर प्रिवेंशन पोर्टल है मिनिस्ट्री ऑफ लेबर का। अगला सवाल देखते हैं। इसमें बोला है कि सीएम हेल्पलाइन 121 की शुरुआत जो है ये कब से की गई है? तो इसकी शुरुआत हुई थी वो जुलाई 2014 से, ठीक है। तो 31 जुलाई 2014 से सीएम हेल्पलाइन जो है उसकी शुरुआत की गई है 181। ऑब्जेक्टिव क्या है? एस्टेब्लिशमेंट ऑफ गुड गवर्नेंस। तो गुड गवर्नेंस की स्थापना करना ही इसका ऑब्जेक्टिव है। It comes under the department of it comes under the department of public service management, ठीक है। अगला सवाल हम देखते हैं। इसमें बोला है ई कॉमर्स कंपनी अमेजॉन के संदर्भ में असत्य कथन का चयन कीजिए। तो देखो असत्य कथन हमें बताना है, तो असत्य कथन जो है ये हो जाएगा ऑप्शन सी, स्थापना 1999 में नहीं हुई थी, ठीक है। एक मिनट, असत्य कथन का चयन कीजिए बोल रहा है ना, तो स्थापना जो है वो 1999 में नहीं हुई थी, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौरानवे में, ठीक है। तो यह विश्व की सबसे बड़ी e commerce market plus company है, बिल्कुल सही है। और संस्थापक जेफ बेजोस है, मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी में है, स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में की गई थी। तो ऑप्शन सी ही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा क्योंकि इनकरेक्ट हमसे पूछा है। अगला सवाल है विजय शेखर शर्मा का संबंध जो है वो किससे है? तो ये पेटीएम से है। किससे है? पेटीएम से। पेटीएम क्या है? ये जो है ना एक मनी सेंड करने वाला एक प्लेटफॉर्म है या एक ऐप है, है ना, जिसमें यूपीआई से रिलेटेड भी आप मनी सेंड कर सकते हैं। तो 2010 में जो है इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। उसके बाद 2017 में पेटीएम मॉल लॉन्च किया गया था। इसका मुख्यालय आपको नोएडा में देखने को मिल जाएगा। सी टू सी का मतलब क्या होता है? तो ये जो है ना इसका मतलब होता है ओ एल एक्स। अच्छा, सी टू सी का उदाहरण है पूछ रहा है ना, तो O L X dot com, Quikr dot com और कार्ट ट्वेंटी फोर। तो देखो इसका जो है ना उपरोक्त सभी आंसर हो जाएगा। सी टू सी का मतलब क्या होता है? कंज्यूमर ही कंज्यूमर को बेच रहा है सामान। तो जैसे ओ एल एक्स है, ओ एल एक्स पे पुराना सामान जैसे मान लीजिए मैंने बेचा और जो वीडियो अभी देख रहा है उसने किसी ने ख़रीदा, तो एक बीच में एक मीडिएटर है, है ना, आ, मतलब कोई एक प्लेटफॉर्म है जैसे O L X dot com, ये एक प्लेटफॉर्म है और ये मीडिएटर का काम कर रहा है, ये कंज्यूमर से प्रोडक्ट ले रहा है और कंज्यूमर को ही दे रहा है, तो सी टू सी ये कहलाएगा, ठीक है। अमेज़न और मिंत्रा जैसी कंपनियाँ किस प्रकार का व्यापार करती है? तो फ्रेंड्स ये जो है ना ये business to company, business to consumer वाला जो व्यापार है वो करती है, ठीक है। Business to consumer, B to C का मतलब होता है बिजनेस टू कंज्यूमर। अगला सवाल है, इसमें बोला है क्या दिया हुआ है कि रैक्यूटन ई कॉमर्स कंपनी जो है वो किस देश से संबंधित है? तो ये जापान से संबंधित है। किससे संबंधित है? जापान से। इसका हेडक्वार्टर टोक्यो में है। फाउंडर का नाम है हिरोशी मिकाटानी। अगला सवाल देखते हैं, इसमें बोला है अलीबाबा के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो देखते हैं। <clears throat> संस्थापक रॉबर्ट केलिन और स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में यह अमेरिकी ई कॉमर्स कंपनी है। तो ये सारे के सारे स्टेटमेंट जो है ना वो असत्य है। क्यों? तो देखते हैं क्यों। तो देखो इसका जो हेडक्वार्टर है आ, वो कहाँ, ये एक जापानीज़ ई कॉमर्स कंपनी है। दूसरी हिरोशी मिकाटानी जो है इसके फाउंडर है और हेडक्वार्टर इसका टोक्यो में है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगला सवाल देखते हैं, बोला है फ्लिपकार्ट की स्थापना जो है वो किस वर्ष में हुई थी? तो फ्लिपकार्ट जो है ये आया था वर्ष 2007 में। ठीक है, फ्लिपकार्ट जो है कब आया था? वर्ष 2007 में। और अगर प्रेजेंट में देखें तो सबसे बड़ा मार्केट प्लेस भी आपको यही देखने को मिलेगा, है ना। अगला सवाल देखते हैं, और इसने जो है वालमार्ट के साथ में आ, मतलब वालमार्ट के साथ में ये मिल चुका है। अगला सवाल है, भारत में नई ई कॉमर्स नीति कब से लागू हुई है? तो भारत में नई ई कॉमर्स नीति जो है एक फरवरी 2019 से लागू हुई है। ठीक है, कब से? एक फरवरी 2019 से। अगला है सीवीवी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका फुल फॉर्म होता है कार्ड वेरिफिकेशन वैल्यू। क्या होता है? Card verification value, card verification value. अगला सवाल है, भारत में ई कॉमर्स के जनक कौन माने जाते हैं? तो ये माने जाते हैं के <clears throat> बैठरवन। ठीक है, के बैठरवन। अगला सवाल है, एमपी ऑनलाइन पोर्टल की शुरुआत जो है ये मध्य प्रदेश में कब से की गई थी? तो देखो वर्ष 2006 में जो है एमपी ऑनलाइन पोर्टल की शुरुआत की गई थी, है ना, जुलाई 2006 की ये बात है। और मध्य प्रदेश सरकार एवं टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज का संयुक्त उपक्रम ये माना जाता है। अगला सवाल है, निम्न में से क्या एक साइबर अपराध से सुरक्षा प्रदान नहीं करता है? तो देखो साइबर अपराध से सुरक्षा प्रदान नहीं करता है, क्या नहीं करता? तो क्लिक जैकिंग जो है ये साइबर अपराध से सुरक्षा प्रदान नहीं करता, तो यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, है ना। क्लिक जैकिंग जो है ये एक हैकिंग अटैक होता है, तो इससे कहाँ से सुरक्षा मिल जाएगी हमें। अगला सवाल है, पैच जो है वो क्या होता है? <clears throat> तो पैच जो है सॉफ्टवेयर की कमियों में सुधार हेतु जारी किए जाने वाले छोटे सॉफ्टवेयर होते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। इसमें बोला है कि निम्न में से कौन सा एक कंप्यूटर वायरस है? तो देखो इसमें जो है ना माई डूम जो है ये कंप्यूटर वायरस है, तो it is a type of computer virus, है ना। एग्जाम्पल जैसे माई डूम हो गया, सोबिग हो गया, वानाक्राई हो गया, ये सारे के सारे वायरस है। एंटीवायरस जो है वो कौन कौन से होते हैं? तो नॉर्टन होता है, एवीजी होता है, कैस्पर स्काई होता है, सिमेंटेक होता है। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। इसमें बोला है निम्न में से कौन सा सोशल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म गूगल द्वारा प्रारंभ किया गया है? तो गूगल द्वारा कौन सा प्लेटफॉर्म प्रारंभ किया गया है? तो ऑर्कुट जो है इसको 2004 में प्रारंभ किया गया था, 2014 में ये बंद भी हो गया है। ठीक है, Twitter पर पोस्ट की शब्द सीमा को बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 280। तो 280 जो है वो शब्द सीमा कर दी गई है। फिर दिया है निम्न कथनों में से कौन सा कथन जो है वो सत्य है? तो देखो कौन सा कथन जो है वो सत्य है ये हमको बताना है। तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, तो Google plus is a social networking site, तो यही हमारा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो गूगल प्लस जो है एक सोशल नेटवर्किंग साइट है। सबीर भाटिया जो है ये हॉटमेल से रिलेटेड है। सिग्नल ऐप जो है ब्रायन एक्टन से रिलेटेड है। The term carbon copy is related to email. ठीक है, <clears throat> अगला सवाल है, भारत में इंटरनेट की शुरुआत जो है किसके माध्यम से हुई थी? तो ये हुई थी ई आर नेट के माध्यम से, ठीक है। तो भारत में इंटरनेट का आरंभ 80 के दशक में हुआ था। उस समय E R net E R net जो है एजुकेशन एंड रिसर्च नेटवर्क के माध्यम से भारत के पाँच प्रमुख संस्थानों को जोड़ा गया था। अगला सवाल क्या दिया है कि निम्न में से कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है? तो देखो एक्साइट जो है एक सर्च इंजन है, है ना, गिव वाटर भी है, यांडेक्स भी है, बट पार्ले मून जो है नहीं है। पार्ले मून जो है ये एक सर्च इंजन नहीं है, ठीक है। तो यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, I P V six के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो इसे इंग्लिश में हम देख लेते हैं। तो क्या बोला है कि with reference to I P V six consider the following statement. In this sixty four bit number is used. देखो सिक्सटी फोर नंबर का इस्तेमाल नहीं होता, वन ट्वेंटी एट नंबर का इस्तेमाल होता है। पहला स्टेटमेंट गलत। It consist of four sets of numbers from zero to two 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 five five, ये स्टेटमेंट भी गलत हो जाएगा, ठीक है। इस it consist of eight groups of four hexadecimal digits, है ना। तो ये पहला स्टेटमेंट, दूसरा स्टेटमेंट दोनों की दोनों गलत हो जाएँगे। देखो कंप्यूटर में ना आप लोगों को हिंदी और इंग्लिश दोनों में पढ़ाई करना बहुत ज़रूरी है। उसका रीज़न ये है, एग्जाम में आप लोग देखते हैं फिर कंफ्यूज हो जाते हैं टर्मिनोलॉजी को लेकर के। इसमें पूछा है असत्य कथन की पहचान कीजिए। तो देखो असत्य कथन जो है इसमें हमारा हो जाएगा भारत में बी एस एन एल द्वारा इंटरनेट सेवा प्रारंभ की गई थी, यही जो है हमारा असत्य कथन हो जाएगा, ठीक है। इंटरनेट की सर्विस जो है वो बी एस एन एल के द्वारा की गई थी, ना कि बी एस एन एल के द्वारा, ठीक है। तो वी एस एन एल का मतलब होता है विदेश संचार निगम लिमिटेड और बी एस एन एल का मतलब भारत संचार निगम लिमिटेड। अगला है ए जे पॉलराज समिति जो है वो किससे संबंधित है? तो ये है फाइव जी परियोजना से। बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, नोट कर लीजिएगा, ठीक है। ए जे पॉलराज समिति जो है फाइव जी परियोजना के लिए गठित की गई है। इसने जो है making India five G ready report प्रस्तुत की है, ठीक है। भारत में फाइव जी का पहला ट्रायल जो है हैदराबाद में, हैदराबाद में हुआ है और एयरटेल कंपनी के द्वारा इसे किया गया है, ठीक है। तो कौन सी कमेटी है ये? तो ये कमेटी का नाम है ए जे पॉलराज समिति। किससे रिलेटेड है? फाइव जी परियोजना से। अगला है डोमेन नेम में अधिकतम कितने कैरेक्टर हो सकते हैं? तो इसमें अधिकतम जो है सिक्सटी फोर कैरेक्टर हो सकते हैं, ठीक है। और, और डोमेन नेम क्या होता है? तो ये इस टाइप का जो उदाहरण आप लोगों को दिख रहा है ना, ये डोमेन नेम होता है। अगला सवाल है उमंग एप्लीकेशन उदाहरण है। तो उमंग एप्लीकेशन जो है गवर्नमेंट टू कंज्यूमर जो है उसका उदाहरण है, ठीक है। अगला सवाल हम देखते हैं, अच्छा इसमें थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन भी देख लो आप लोग। तो ये गवर्नमेंट टू कंज्यूमर मतलब गवर्नमेंट टू सिटीज़न का एक उदाहरण देखने को मिलता है। यह सरकार एवं नागरिकों के मध्य संपर्क स्थापित करने के लिए बनाया गया था, है ना। उदाहरण जैसे उमंग ऐप, ज्ञानदूत ऐप, है ना, जैसे ज्ञानदूत मध्य प्रदेश का है। अगला है निम्न में से कौन इंटरनेट के कार्यों का प्लेटफॉर्म नहीं है? तो देखो कौन सा नहीं है, तो ओपन वेब जो है इंटरनेट के कार्यों का प्लेटफॉर्म नहीं है, तो यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं, उसमें बोला है इंटरनेट व तकनीक क्षेत्र में चर्चा में रहने वाला शब्द क्रिप्टो जैकिंग जो है ये क्या है? तो फ्रेंड्स क्रिप्टो जैकिंग जो है ये क्या होता है? तो क्रिप्टो जैकिंग जो है ना ये एक प्रकार का साइबर हमला होता है। क्या होता है? एक प्रकार का साइबर हमला। अगला सवाल देखते हैं, निम्न ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर विचार कीजिए, ठीक है।
तो देखते हैं, हम विचार करते हैं। तो एक जगह दिया हुआ है Razorpay, ePay, Amazon, India Mart. तो इसमें बोला है कि consider the following statement e commerce, which of the following platform is और are example of online store fronts. ठीक है, तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जो रेजर पे है ये ऑनलाइन स्टोर फ्रंट का एग्जांपल है, तो ऑप्शन ए ही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, केवल एक हमारा सही आंसर हो जाएगा। ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म दो प्रकार के होते हैं, ऑनलाइन स्टोर फ्रंट जो कि आपको रेजर पे देखने को मिल रहा है, है ना, और इसी में मैग्नेटो है, इंस्टा मोजो है, वू कॉमर्स है। ऑनलाइन मार्केट प्लेस जो है इसमें आपको अमेजॉन, इंडिया मार्ट, ई वे, है ना, ये रेक्यूटन और क्या दिया, फैबमार्ट डॉट कॉम, फ्लिपकार्ट आदि देखने को मिलते हैं। फ्री वेयर से क्या आशय होता है? तो फ्रेंड्स फ्री वेयर जो है ये क्या होता है? तो ये it is a type of computer software that is provided free of charge on the internet. तो यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्री वेयर। ठीक है, अगला सवाल है, वह तकनीक जो ई कॉमर्स को सुरक्षा प्रदान करती है इसका नाम है एस एस एल, मतलब सिक्योर सॉकेट लेयर। क्या होता है? सिक्योर सॉकेट लेयर, यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है सी आर टी इन या सर्ट इन के संबंध में सत्य कथन की पहचान कीजिए बोल रहा है। ठीक है, तो कंप्यूटर सुरक्षा से संबंधित भारतीय एजेंसी है सर्ट इन। ठीक है, यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो साइबर हमले को विफल करने के लिए इसे बनाया गया है। भारतीय समुदाय में कंप्यूटर सुरक्षा से संबंधित विश्वसनीय एजेंसी इसको बनाना इसका मुख्य उद्देश्य है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 49, निम्न में से कौन सा एप्लीकेशन चुनाव आयोग से संबंधित नहीं है? तो देखो यहाँ पे समाधान ऐप, सुविधा ऐप और सी विजिल ऐप जो है ये सारे के सारे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से रिलेटेड हो जाएंगे। बट ई साथी ऐप जो है ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से रिलेटेड नहीं है, यह पुलिस से रिलेटेड है, पुलिसिंग से रिलेटेड है। ठीक है, अगला है O L X dot com जो है ये किस टाइप का उदाहरण है? तो ये सी टू सी आपको उदाहरण देखने को मिलता है। अगला सवाल है वॉकी टॉकी जो है कौन से संचार माध्यम का उदाहरण है? तो वॉकी टॉकी जो है हाफ डुप्लेक्स संचार माध्यम का उदाहरण देखने को मिल जाएगा। अगला सवाल हम देखते हैं मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर जो है किस नाम से जाना जाता है? तो इसे कहा जाता है मॉडेम, है ना। तो मॉडेम जो है डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में और एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में परिवर्तित करने का काम करता है। ठीक है, अगला सवाल है वर्ड प्रोसेसर स्प्रेडशीट उदाहरण है, तो ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का उदाहरण है। ठीक है, अगला सवाल हम देखते हैं, इसमें बोला है फ्रेंड्स कि रेडियो तरंगों की जो परास है या रेंज है वो कितनी होती है? तो ये होती है तीस हर्ट्ज से तीन सौ गीगा हर्ट्ज। ये वाला सवाल एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो तीन सौ हर्ट्ज से तीन हज़ार, सॉरी, तीन सौ हर्ट्ज से, तीस हर्ट्ज से तीन सौ गीगा हर्ट्ज, तीस हर्ट्ज से तीन सौ गीगा हर्ट्ज जो है ये एग्जैक्टली करेक्ट आंसर हो जाएगा रेडियो रेंज। ठीक है, रेडियो वेव की जो रेंज है। एन आई सी जो है इसका फुल फॉर्म क्या होगा? तो एन आई सी का मतलब होता है नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर, है ना। तो नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option B, national informatics centre, national informatics centre. ठीक है, अगला सवाल हम देखते हैं। अच्छा, थोड़ी इन्फॉर्मेशन भी देख लो। इसकी स्थापना हुई थी 1976 में। Ministry of electronics and information technology के अंतर्गत ये काम करता है। हेडक्वार्टर इसका आपको न्यू दिल्ली में देखने को मिलेगा और वर्क तो आप सभी को पता ही है। भारतीय सुपर कंप्यूटर के जनक जो है वो कौन माने जाते हैं? तो विजय भाटकर जो है वो सुपर कंप्यूटर के जनक माने जाते हैं। ठीक है, के सिवन जो है इसरो के पूर्व चेयरमैन थे। चार्ल्स बेबेज जो है फादर ऑफ कंप्यूटर कहा कहे जाते हैं। अमिताभ कांत नीति आयोग के दूसरे सीईओ बने थे। ठीक है, अगला है टेलीफोन किस ट्रांसमिशन मोड या संचार विधि पर कार्य करता है? तो ये काम करता है हाफ डुप्लेक्स विधि पे। ठीक है, किस पे? हाफ डुप्लेक्स विधि पे। वॉर्म का मतलब क्या होता है? तो वॉर्म का मतलब होता है राइट वंस रीड मैनी। ठीक है, क्या होता है? Right once read many. अगला है वोलाटाइल मेमोरी जो है इनमें से कौन सी है? तो रैंडम एक्सेस मेमोरी को ही वोलाटाइल मेमोरी कहा जाता है, है ना। डेटा परमानेंटली इसमें स्टोर नहीं होता। लेज़र का मतलब क्या होता है? तो फ्रेंड्स इसमें लेज़र का मतलब होता है light amplification by stimulated radiation, radiation से रिलेटेड है ना ये, light amplification by stimulated emission of radiation. तो ऑप्शन डी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। सी मैट जो है इसका फुल फॉर्म बताना है हमको, तो इसका मतलब होता है centre for material for electronics technology. ठीक है, और इसकी स्थापना हुई थी 1990 में, हेडक्वार्टर पुणे में है और centre for materials for electronics technology इसका फुल फॉर्म है। ठीक है, अगला सवाल है डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए बोल रहा है। ठीक है, तो ये वाला क्वेश्चन तो खैर एग्जाम में इस टाइप से क्वेश्चंस नहीं आते, बट फिर भी हम देख लेते हैं। तो ये दोनों की दोनों स्टेटमेंट जो है वो हमारे सही है। ठीक है, अगला है प्रारंभिक दौर में भारत में इलेक्ट्रॉनिक्स के विकास में किसका महत्वपूर्ण योगदान रहा है? देखो किसका महत्वपूर्ण योगदान रहा है ये हमको बताना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो है ना डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा और विक्रम साराभाई दोनों का महत्वपूर्ण योगदान रहा है, यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर क्या दिया है कि सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम के अंतर्गत पहचान की चोरी के लिए कितनी सजा का प्रावधान है? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 3 वर्ष की जेल या 1 लाख रुपए का जुर्माना अथवा दोनों जो है ये हमारे करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल है साइबर नाइफ जो है ये क्या है? तो साइबर नाइफ जो है रोबोट द्वारा रेडियो सर्जरी प्रणाली है। अगला सवाल देखते हैं, इसमें बोला है मैनेजमेंट सूचना प्रणाली के संबंध में कौन सा कथन जो है वो असत्य है? तो देखो असत्य कथन बताना है, तो इसका एक महत्वपूर्ण तत्व जो है वो डेटाबेस है, ये तो स्टेटमेंट सही है, या सूचना प्रोसेसिंग कार्यों का एक सेट है, ये स्टेटमेंट भी सही है। तो ए और बी दोनों के दोनों सही है। तो हमें असत्य पूछा है तो इनमें से कोई नहीं हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल हम देखते हैं ई गवर्नेंस सम्मेलन किसके द्वारा आयोजित किया जाता है? तो ई गवर्नेंस सम्मेलन जो है ये किसके द्वारा, एक तो department of administrative reforms and public grievances और ministry of electronics and information technology जो है ये दोनों के दोनों ऑर्गेनाइज करते हैं। तो ऑप्शन सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रौद्योगिकी का उपयोग नेटवर्क और सूचना प्रवाह में ट्रैफिक के विश्लेषण और निगरानी के लिए किया जाता है। तो देखो कौन सी टेक्नोलॉजी है, तो ये है नेटवर्क ट्रैफिक एनालिसिस। क्या होता है एनटीए का मतलब? Network traffic analysis. आपसे एनटीए का फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है, नेटवर्क ट्रैफिक एनालिसिस। अगला सवाल है इसमें बोला है निम्नलिखित में से कौन सा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एजेंट का एक प्रकार नहीं है? तो ये जो है ना लक्ष्य आधारित आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एजेंट जो है वो नहीं है। अगला सवाल है, इसमें बोला है ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म का उदाहरण नहीं है। ठीक है, तो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म का उदाहरण कौन सा नहीं है? तो friends Amazon Pantry e commerce platform का उदाहरण है, फ्लिपकार्ट प्लस भी है, डीमार्ट तैयार भी है, बट रिलायंस स्मार्ट जो है ये नहीं है। ठीक है, ये ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म का उदाहरण नहीं है। अगला सवाल है, आधुनिक डिजिटल कंप्यूटर में किस पद्धति का उपयोग किया जाता है? तो देखो इसमें किस पद्धति का उपयोग किया जाता है, तो इसमें डेसिमल पद्धति का उपयोग किया जाता है, है ना। तो यहाँ पे बाइनरी नंबर, अच्छा हाँ, बाइनरी नंबर सिस्टम का उपयोग किया जाता है, ना कि डेसिमल। ठीक है, क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर? बाइनरी सिस्टम, मतलब जीरो और वन। खालिस्तान में प्रिंटिंग हेड और कागज़ का संपर्क होता है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इम्पैक्ट प्रिंटर का। अगला सवाल देखते हैं, इसमें बोला है कि निम्न में से कौन सा नेटवर्क टोपोलॉजी नहीं है? तो देखो रिंग है, मैश है, स्टार भी है, बट लैन नहीं है, यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ई कॉमर्स में हम सिलेक्टेड प्रोडक्ट को किस विकल्प में रख सकते हैं? तो देखो इसे जो है हम कार्ट में रख सकते हैं। किस में रख सकते हैं? जब आप शॉपिंग करेंगे ना फ्लिपकार्ट में, तो होता क्या है, जब आप बाय now पे जाते हैं तो वो सीधे कार्ट में पहुंच जाता है। कार्ट में मतलब एक बकेट टाइप का दिखता है, उसमें वो स्टोर हो जाता है। अगला सवाल है, कंप्यूटर की भाषा में एक मेगाबाइट में कितने बाइट होते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन डी, है ना, दस हज़ार, दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर। अगला सवाल देखते हैं, तो ये तो आपको पता ही है, बेसिक सी चीज़ है, है ना, डार्पा। ठीक है, डार्पा वह एजेंसी जिसे अमेरिका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अनुसंधान के लिए बहुत अधिक धन दिया है, विभाग का हिस्सा है। तो ये है रक्षा विभाग का हिस्सा, मतलब डिफेंस विभाग का हिस्सा। अगला है छवि टेम्पलेट्स। ठीक है, छवि टेम्पलेट्स पर निर्भर एक कंप्यूटर विजन तकनीक है, तो जो है ना मॉडल आधारित तकनीक, ठीक है, मॉडल बेस्ड वर्जन। अगला सवाल देखते हैं, इसमें बोला है कि रोबोटिक्स में जेड एम पी का फुल फॉर्म क्या होता है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछा जाता है। ज़ीरो मोमेंटम पॉइंट कहा जाता है जेड एम पी को। क्या कहा जाता है? Zero momentum point, zero momentum point. ठीक है, क्या कहा जाता है? Zero momentum point. अगला सवाल है, इसमें बोला है फैक्ट्री रोबोट जो है किस प्रकार के होते हैं? तो फ्रेंड्स ये जो है ना आपको पूर्व क्रमादेशित रोबोट देखने को मिलेंगे, मतलब प्री प्रोग्राम्ड रोबोट्स देखने को मिलेंगे, मतलब रिपीटेटिव टास्क जो है ये परफॉर्म करने का काम होता है इनका। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 80, इसमें बोला है ये मैच दी फॉलोइंग दे रखा हुआ है, तो इसे हम मैच कर लेते हैं। तो देखो इसमें क्या होगा कि एग्जीक्यूटर जो है ये क्या काम करता है, तो ये मसल से रिलेटेड होगा। सेंसर जो है वो किससे संबंधित हो जाएगा, तो ये रिसीव इंफॉर्मेशन। लोकोमोशन जो है ये क्या काम करेगा, तो ये मूवमेंट करेगा। कंट्रोलर क्या करेगा, कंप्यूटर करेगा। तो ऑप्शन जो हमारा सी है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी। ठीक है, अगला सवाल है, इसमें हम देखते हैं, इसमें बोला है महिंद्रा कार कंपनी ने एक्सयूवी सेगमेंट में पहली बार कार के लिए एआई का अनावरण किया है, इस एआई को क्या कहा है उन्होंने? तो इसका नाम है एंड्रे नॉक्स, ठीक है। तो एंड्री नॉक्स जो है ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है, नेटवर्क पर यात्रा करने वाले डेटा की प्रामाणिकता और सुरक्षा किसके द्वारा सुनिश्चित की जाती है? तो ये नेटवर्क सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स के द्वारा, ठीक है, नेटवर्क सिक्योरिटी प्रोटोकॉल। अगला सवाल है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस विंटर से क्या तात्पर्य है? तो देखो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस विंटर का मतलब होता है फ्रेंड्स ऑप्शन बी, क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, ठीक है, reduction in the funding in the field of artificial intelligence, यही हमारा करेक्ट आंसर है। अगला सवाल है, रूम्बा जो है वो क्या है? तो देखो रूम्बा जो है ये वैक्यूम क्लीनर है, क्या है? एक वैक्यूम क्लीनर है, ठीक है। अलग सवाल है अगला, इसमें बोला है डीआरडीओ द्वारा विकसित रोबोट निम्न में से कौन सा नहीं है? तो देखो कौन सा रोबोट जो है डीआरडीओ मतलब defence research and development organisation के द्वारा नहीं बनाया गया है? तो दक्ष बनाया गया है, नेत्र भी बनाया गया है, वाकामारू नहीं है, ये जापानी कंपनी का है, है ना। तो ऑप्शन सी ही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि नहीं बनाया गया पूछा है, तो option C is the right answer. अगला सवाल है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आयोजित होने वाला विश्व का प्रमुख आयोजन जो है ये कौन सा है? तो इसे कहा जाता है सी ओ जी एक्स। क्या कहा जाता है? सी ओ जी एक्स, तो यही आयोजित किया जाता है। अगला सवाल है, इसमें बोला है कि कौन सी रोबोट की प्रोग्रामिंग भाषा है? तो देखो ये सभी के सभी जो है ना, मतलब सी हो गया, पाइथन हो गया, सी प्लस प्लस, सारी की सारी हाई लेवल लैंग्वेजेस जो है रोबोटिक्स में इस्तेमाल की जाती है। अगला है, बैंक खातों से बहुत कम मात्रा में पैसे चुराने वाला साइबर अपराध को क्या कहा जाता है? इन्हें कहा जाता है सलामी अटैक। क्या कहा जाता है? सलामी अटैक। अगला सवाल देखते हैं, इसमें बोला है बुडापेस्ट कन्वेंशन किससे संबंधित है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है और ये संबंधित है साइबर सिक्योरिटी से। तो बुडापेस्ट कन्वेंशन जो है किससे संबंधित है? तो ये, ये है किससे संबंधित? साइबर सिक्योरिटी से संबंधित, ठीक है। अगला सवाल है, दुनिया का पहला सजीव रोबोट जो है वो कहा जाता है? तो देखो सजीव रोबोट कहा जाता है यूनिगेट को। किसको कहा जाता है? यूनिगेट। ऑप्शन ए जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, यूनिगेट, है ना, यूनिगेट। अगला सवाल देखते हैं, इसमें क्या बोला है कि कौन सा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का अनुप्रयोग नहीं है? तो देखो फेस रिकॉग्निशन है, लीडार भी है, चैट बोर्ड भी है, बट डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम नहीं है। तो ऑप्शन डी जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल दिया है सीरी जो है वो क्या है? तो देखो सीरी जो है ना, ये आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर बेस्ड एक एआई देखने को मिल जाएगा जो कि एप्पल ने बनाया है। अगला सवाल है रोबोटिक्स के तीन नियम जो है वो किसके द्वारा दिए गए थे? तो ये दिए गए थे आइजैक असीमाव के द्वारा। रोबोटिक्स के तीन नियम किसने दिए थे? आइजैक असीमाव ने, ठीक है। अगला सवाल है, दिया है माइजनर प्रभावित संबंधित है, ठीक है। तो ये किससे संबंधित है? तो फ्रेंड्स एक तो सुपर कंडक्टिविटी और मैग्नेटिक फील्ड, ये दोनों की दोनों ही हमारे करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। तो मैजनर इफेक्ट जो है वो किससे रिलेटेड है? सुपर कंडक्टिविटी और मैग्नेटिक फील्ड दोनों से। अगला सवाल है S I S O nine thousand प्रमाणीकरण स्कीम जो संबंधित है वो किससे संबंधित है? तो एस टी क्यू सी से, ठीक है, एस टी क्यू सी। अच्छा बताइएगा मुझे इसका फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है, ये भी आपसे फुल फॉर्म पूछ लिया जाता है।
पी आई ओ एस उपयोग किया जाता है। तो देखो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लोडिंग दी ऑपरेटिंग सिस्टम में। ठीक है, तो basic input and output system का उपयोग किसमें किया जाता है? लोडिंग दी ऑपरेटिंग सिस्टम में। फिर दिया है टीवी रिसीवर में पिक्चर ट्रांसमिशन के लिए मॉड्यूलेशन इस्तेमाल किया जाता है, तो ये किया जाता है ए एम। ठीक है, ए एम जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, इसमें बोला है कि एक विद्युत धारा जो किसी विद्युत परिपथ में सदा एक ही दिशा में प्रवाहित होती है, जिसकी आवृत्ति सदा शून्य होती है, वह क्या कहलाती है? तो देखो इसको क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है फ्रेंड्स दिष्ट धारा या डायरेक्ट करंट। क्या कहा जाता है? दिष्ट धारा या डायरेक्ट करंट। अगला है कौन सा परिपथ जो है अनुक्रमिक है? तो ये जो नैंड गेट है ये अनुक्रमिक हो जाएगा, यही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं, इसमें बोला है कि when a button on the remote is pressed, the remote transmits that signal to the device by converting it into, तो ये इंफ्रारेड रेज में कन्वर्ट कर देता है और यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। तो यहाँ हमने टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस डिस्कस कर लिए। अब आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।